सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में इनकम टैक्स ऐसा टाइप करना है। इनकम टैक्स टाइप करेंगे तो सबसे पहला यहाँ आपको दिखाई दे रहा है इनकम टैक्स, उस पर क्लिक करें। उस पर क्लिक करेंगे तो ऐसे माय प्रोफाइल वगैरह आएंगे। इसमें नीचे लेटेस्ट अपडेट है, इसके नीचे क्विक link है और उस link में आप देखते हैं पहले link आधार status है। सबसे पहले हमें उसमें जाना है। उसमें जाएंगे तो जाने के बाद आप देख सकते हैं ये लोडिंग हो रहा है। अब लोडिंग होने के बाद उसमें हमें अपना Aadhar card और PAN CARD तैयार रखना है। सबसे पहले हमें यहाँ PAN लिखा है, वहाँ पर अपना PAN CARD नंबर जो है वही सही सही अक्षरों में लिखने का है। कैपिटल है तो कैपिटल में लिखने का है, उसमें कोई गलती ना हो उस तरीके से हम यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद नीचे आधार नंबर है, वही आधार नंबर को टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे व्यू link आधार status ऐसा लिखा है, उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के पर यहाँ जो है वो आधार PAN के साथ link है, इसलिए ऐसा मैसेज आएगा। और अगर link नहीं है तो आपको ऐसा मैसेज आ सकता है कि PAN not linked with Aadhaar. यहाँ पर लिखा है link आधार ब्लू अक्षर में, उस पर हमें टिक करना है क्योंकि हमें link करना है और उसके लिए एक हज़ार रुपया हमें पे करना पड़ेगा। तो उसको हम करेंगे जो ब्लू लाइन है link आधार, इस पर करेंगे क्लिक। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह आ, हमारे सामने mobile में खुलेगा। तो यहाँ पर फिर से हमें PAN नंबर और आधार नंबर जो पहले लिखा था वही यहाँ पर टाइप करेंगे। मैं यहाँ पर आधार नंबर टाइप कर रहा हूँ। आधार के बाद PAN और आधार दोनों हमने टाइप कर लिए है। अब टाइप करने के बाद यहाँ पर नीचे वैलिडेट पर आ, क्लिक करने पर ऐसा मैसेज आएगा कि कंटिन्यू टू पे। अब पे करने जा रहे हैं हम, पैसे भरने जा रहे हैं ई पे टैक्स, जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाएंगे तो हमें पैसा भरना है। तो इसके लिए हम कंटिन्यू टू पे जो ऑप्शन है नीचे का, उसमें हम क्लिक करेंगे। तो ऐसा जब हम क्लिक करेंगे, ऊपर हमारी पूरी डिटेल है PAN नंबर वगैरह की। अब करने के बाद यहाँ पर टेन नंबर और फिर से PAN number, confirm PAN number, यानी दो बार हम यहाँ पर डालेंगे अपना जो PAN नंबर है वही। और वही PAN नंबर जब हम डालेंगे तो डालने के बाद यहाँ नीचे mobile number है, mobile number किसी का भी डाल सकते हैं, आधार के साथ कनेक्ट है वैसी ज़रूरत नहीं, अपना भी डाल सकते हैं। जो डालेंगे उस पर ओटीपी आएगा और इसीलिए हम आ, कोई भी mobile number डालेंगे। इसके बाद नीचे कंटिन्यू करेंगे तो जो mobile number डाला है इसके ऊपर ओटीपी आएगा। यहाँ पर जो छः अंकों का ओटीपी है वही ओटीपी अपने mobile में जो आया है, जो अभी आपने mobile number डाला है वही ओटीपी हम यहाँ पर लिखेंगे।
मेरे मोबाइल में ऐसे कर दिया मैंने, तो यहाँ पर कंटिन्यू आएगा कि आपका सक्सेसफुल है, आधार क्लियर हो गया है। अब यहाँ पर आगे इनकम टैक्स पहला जो ऑप्शन है इस पर प्रोसेड है हम करेंगे। यहाँ पर असेसमेंट ईयर है इसलिए तेईस चौबीस का अभी का करेंगे। नीचे ऑप्शन है इसमें अदर रिसिप्ट करेंगे, इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करेंगे तो ये अदर रिसिप्ट में जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि नीचे एक हज़ार रुपया अधर में लिख के आया है, पहले नहीं आता था, अब एक हज़ार रुपया लिख के आया है। उसको नीचे हम कंटिन्यू करेंगे। जो कंटिन्यू करेंगे तो प्रोसेस आगे जाएगी। यहाँ पर देखिए कि आप पेमेंट किस तरह करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं हम, डेबिट कार्ड से भी हम कर सकते हैं, आर टी जी एस नेफ्ट से कर सकते हैं। ये पेमेंट गेटवे से मैं कर, अभी कर रहा हूँ। तो वहाँ करने के बाद केनरा बैंक पर मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। केनरा बैंक में आपका अकाउंट हो या ना हो इसकी कोई चिंता नहीं है। अब मैं अभी यहाँ पर पेमेंट गेटवे करके नीचे केनरा बैंक पर करता हूँ, भले मेरे एक्सिस में है, कोई भी बैंक में अकाउंट है, इसका कोई टेंशन नहीं। अब यहाँ पर कंटिन्यू हम करते हैं। तो कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने देखो ऐसा ऑप्शन आएगा कि एक हज़ार रुपया है, आपकी डिटेल है पूरी। पे नाउ आप पे करना चाहते हैं, पे लेटर भी कर सकते हैं, नहीं करना है अभी तो, या बैक भी आप जा सकते हैं। अब मैं कर रहा हूँ पे नाउ, यानी कि पैसे में एक हज़ार रुपया भर रहा हूँ। पे नाउ करने के बाद ऐसे टर्म एंड कंडीशन आएंगे। ये टर्म कंडीशन के नीचे ये बॉक्स में क्लिक करें, I agree करके इसमें हम सबमिट करेंगे। तो सबमिट करने के बाद आपके सामने ऐसा लोडिंग करके जो ऑप्शन आ रहा है कि आप पेमेंट कैसे करेंगे, उसे क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं, कोई भी इसमें से ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड है तो उसमें थोड़ा चार्ज भी लगेगा, डेबिट कार्ड है तो उसमें कोई चार्ज नहीं है। इसलिए सबसे पहले मैं आपको एक दिखाऊँ क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड का, तो इसमें कार्ड नंबर डालना पड़ेगा, इसके बाद एक्सपायरी मंथ और ईयर में सीवीवी और जो इसके कार्ड के ऊपर नाम है वही नाम करेंगे और यहाँ पर सबमिट करेंगे। प्रोसेस में जाएंगे तो आपका जो अकाउंट है उसमें ओटीपी आएगा और ओटीपी के कर, कर सकते हैं। मैं मान लो यूपीआई से करूँ यहाँ पर, तो यहाँ नीचे यूपीआई का ऑप्शन है और वही यूपीआई से हम फ़ोन, फ़ोन पे से भी कर सकते हैं, गूगल पे से भी कर सकते हैं, पेटीएम से भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ करके सबसे पहले मैं फ़ोन पे से करूँ, मानो यहाँ ऑप्शन आया है, भीम भी है इसमें, पेटीएम भी है। तो यहाँ आ, मैं मानो चलो गूगल पे से करता हूँ। गूगल पे में मुझे यूपीआई आईडी यहाँ पर डालना पड़ेगा। यूपीआई डालने के बाद मैं प्रोसेस में जाऊँगा तो मेरा गूगल पे जहाँ पर है वहाँ पर परमिशन के लिए यहाँ आया ओपन गूगल पे मोबाइल। आप ओपन करो गूगल पे को और वहाँ पर अप्रूवल करो, पे करो वहाँ पर। तो यहाँ पर मेरे मोबाइल में पेमेंट सक्सेस, यानी कि आपने पैसे भर गए हैं। अब पैसे भरने के बाद आपकी ये जो रिसिप्ट है यहाँ पर मुझे डाउनलोड करनी है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपका जो चलन है ये कंप्लीट हो गया है, सक्सेसफुल है।
अब उसे मैं डाउनलोड करूँगा और डाउनलोड करके मुझे केवल रखना है, उसकी अभी ज़रूरत नहीं है। इतना करने के बाद आपके पैसे भर गए तो ऐसा मत समझना कि मेरा आधार और PAN link हो गया है। इसके लिए, लिए आपको दो दिन बाद फिर से आपको वही प्रोसेस करनी पड़ेगी। मैं दो मिनट में सिखा दूँ। ये रिसिप्ट अपने पास संभाल के रखने की है खाली, इसकी ज़रूरत अभी आगे कहीं पर पड़ने वाली नहीं है। लेकिन ये पैसे आपके भर गए, वहाँ ये अप्रूवल नहीं होती तो उसी समय आएंगे फिर से दो, दो, दो तीन बाद।
हाँ, नीचे की link में आपको अब link आधार पर क्लिक करना है। इनकम टैक्स जो साइड है उस खोलने के बाद अब यहाँ पर लोडिंग होता है और वो link हम कर रहे हैं। ये प्रोसेस दो तीन दिन बाद करने की है। अब यहाँ फिर से हम PAN नंबर और आधार नंबर अपना जो है वही डालेंगे और डाल के यहाँ पर वैलिड करेंगे तो यहाँ पर देखो ऐसा मैसेज आएगा कि your payment है वो अप्रूव हो गया है, वेरीफाई हो गया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। कंफर्म करेंगे तो यहाँ पर ऐसा आएगा।
यहाँ पर देखिए अपना जो नाम है आधार में जैसा है वैसा यहाँ पर लिखेंगे। अपना mobile number कोई भी आप डाल सकते हैं तो mobile number डालेंगे। आपकी PAN आधार पर केवल ईयर है तो ऊपर ऑप्शन करेंगे, अन्यथा नीचे link आधार।
ये सबमिट करने पर आपकी जो रिक्वेस्ट है Aadhar card के link करने के लिए पहुंच गई है। अब चार पाँच घंटे लग सकते हैं और चार पाँच घंटे के बाद फिर से आप status में देखेंगे तो आपका आधार PAN से link हो गया होगा। Thank you दोस्तों।